इस वीडियो में हम क्लास 8 वुकारस अगरवाल चैप्टर 3 स्क्यूर एंड स्क्यूर रूट्स एक्सरसाइज 3A कोश्चेन 2 से स्टार्ट करेंगे इस एक्सरसाइज 3A की थर्ड वीडियो है क्लास 8 की सभी वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है अगर आप देखना चाते हैं तो वहाँ से देख सकते हैं क्लास 6, क्लास 7 वुकारस अगरवाल के चैप्टर्स की वीडियो आज़ी चैनल पर अप्लोड हो चुकी है उनकी प्लेलिस्ट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है अगर आप चेक करने चाते हैं तो वहाँ से चेक कर सकते हैं Student question 2 है Show that each of the following number is a perfect square In each case, find the number whose square is the given number अब student यह जो numbers लिए हैं यह एक perfect square हैं यह हमने show करना है ठीक है न और उमने जो डिस number का 오 टो square है वह भी हमने find out करना है तो student perfect square क्या हता है कि जब हम numbers के factor बनाते हैं तो उसके जो numbers है pure में होते हैं तो that number कहता है perfect square कहलाता है ठीक है अब जैसे part 1 है part 1 हमारे पास कहा है 12 25 अब इसके हम factor बनाएंगे 12 25 अब बच्चों देखो सबसे पहले तो हम यह हमें पता है कि एक 2 से नहीं जा सकता है क्योंकि इसके last में 5 है ठीक है न 2 से divisibility कब बनती है जब last में 0 2 4 6 8 हो ठीक है अब 3 की divisibility हम कैसे करेंगे इन सबको चेक करेंगे 5 प्लस 2 7 7 प्लस 2 9 9 प्लस 1 10 तो इनका जो add करके जो number आ र तो यह 3 से भी divide नहीं हो सकता है अब यह 5 से divide हो सकता है क्योंकि इसका unit number क्या 5 है 5 की divisibility क्या है कि जब unit number 0 यह 5 हो तो वह 5 से divide हो जाता है तो 5 अब 5 के table 12 नहीं तो उसके नजदी कहता है 5 2s 10 remainder बच गया 22 5 4 22 अब फिर 22 में से 20 को less किया तो महारे पास आ गया 2 remainder बच गया यह बनके 25 55 25 अगें यह 5 पी जाएगा अब 24 है 5 4 20 लेंगे 24 में से 20 को less किया 4 रहे गया अब यह बनके 45 तो 5 9 45 अब स्टुदेंट जो 49 है वह किस में आता है 7 के table में आता है 7 749 और 717 ठीक है अब स्टुदेंट जो 1225 है इसके factor के बने 5 इंटू 5 इंटू 7 इंटू 7 और यह के प्यर की फॉर में तो 5 स्क्यूर मल्टिप्लाइब 7 स्क्यूर तो 5 इंटू 7 का स्क्यूर आजएगा स्क्यूर कॉमन नहीं इसको नभार कर दिया तो 7535 का स्क्यूर ठीक है स्टुदेंट तो हम यहां पर लिखेंगे वोल्डिंग आप कुछ भी लिया सकते हो ठीक है अब यहां पर यह बोला गया है तो यहां पर यह हमने शो कर दिया कि 1225 इस प्रफेक्ट स्क्यूर अब उन्हांने कहा है कि इन इचके स्ट नंबर हुश्क्यूर इस गिवन नंबर ठीक है अब इस नंबर का जो स्क्यूर क्या है 35 यह भी हमने फाइंड आट कर दिया अब हम पार्ट टू करेंगे पार्ट टू क्या है टू सिक्स जिरो वान ठीक है तो इनका हमने एंचियम लिया टू सिक्स जिरो वन टू पे तो जाएगा नहीं तो अज थ्री के देखेंगे 6 प्लस 2 8 प्लस 1 9 तो 3 के टेबल में चल जाएगा क्यूंकि इनको एड करने पर क्या आता है 9 आता है और 3 के टेबल में 9 आता है तो स सबसे पहले हम 26 दिखेंगे 26 के नज़दी क्याएगा 3 8 24 तो यहां पर लेखेंगे 8 24 लिया 26 24 के लेसिए तो और मेंड़ बचा 2 तो यह बनगया 20 तो 20 के नज़दी क्याए है 3 6 18 20 में से 18 लेज़ गया remainder बचा 2 तो यह बन के 21 3 721 उसके बाद हम देखेंगे फिर इसकी डिविजिनल्टी 3 से है यह नहीं है तो 7 प्लस 6 13 13 प्लस 8 21 ठीक है फिर 3 से चले जाएगा ट्री एट के नज़िए क्या गता है 3 2006 डिमेंडर 22 26 बन के अब 26 ज़िक 3 एच्थ 24 फिर 26 में देट 24 एच्थ गया remainder 2 बच गया 27 अब श्टुनेंस यह जाएगा 9 प्लस 8 17 प्लस 2 19 अब 19 दिया टेबल पर नहीं हाता तो यह नहीं जासकता फाइब पर नहीं जाएगा पिणाएगा खी तो फॉर फमरे नहीं पर नहीं जाएगा तो सटोडिन्स जब यह इसका मुतलब कि यह कीजी का आप यहां पर नाइन है अगर आपको स्क्यार यान नहीं है तो बांक है अगर आपके नाइन जा रहा है तो आपने देखना है कि जो 9 किस में आता है 3 3 9 आता है 7 7 49 आता है ठीके ना अब हमने देखना है 13 को अगर 13 से multiply करोगे तो आपके बस आएगा 169 13 प्लस 3 16 0 लगा है 163 और 3 3 9 168 9 169 आ गया अब 7 7 आता है 49 17 को 17 से multiply करके देख लेते हैं ठीक है 17 प्लस 7 24 0 लगा दिया 7 7 49 ठीक है तुम्हार पास आगया 289 स्टूरिंस यह एक वेदिक मैद की ठीक है उसकी हेल्प से मैं यह स्क्योर कर रहे हूं अगर यह आपको समझ आ जाएगी ना तो आप यह अपने आइज में भी कर सकते हैं ठीक है ना तो यहां पर किसना आया 17 को हमने 17 से multiply किया 289 फिर 17 बंस दा 17 तो 2 6 0 1 की factor क्या हुए 3 multiply 3 multiply 17 multiply 17 अब यह पेर में बन रहे हैं 3 का स्क्योर मैं 17 का स्क्योर अब यह 2 को मन है तो 3 multiply 17 स्क्योर बाहरा जगा तो कितना आ जगा 17 को हमने 3 से multiply किया कितना जगा 303 और 21 51 का स्क्योर आ जगा ठीक है स्क्योर जगा तो 2 6 0 1 21 is a perfect square and 51 is the number number whose square is 2 6 0 1 ठीक है बच्चों इस तरह से visibility देखते है किस पर जाती है और 9 प्लस 9 18 प्लस 2 20 प्लस 5 25 तो बच्चों यह नहीं जा रहा थी पर तो जा नहीं रहा अब 9 किस में आता है 7 के टेबल में ठीक है थोड़ा सा आपको guesses लगाने पड़ेंगे ठीक है ना आप टू के टेबल में फिर 4 से देखोगे बहुत नहीं है आपने आपको पता नाइन तो नाइन के जा त्री के टेबल में आता है एंड में ठीक है ना थ्री तो यह थोड़ा सा आपको स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा तो हम इसको सेवन किसे करके देख लिए तो सेवन एट जा कितना था 56 ठीक है 56 तो 9 में से 6 लेस गया थ्री रिमेंटर बचा थिट्टी टू 7-4-28 तो मारा रिमेंडर बचा 449 आज 7 के टेवन कर जाएगा 7-8-56 59 में से 56 को लेंडर बचा 3 अब यह के बनके 32 7 के टेवन 32 या तो उसके नज़दी काता है 7-4-28 32 में से 28 को लेंडर बचा 4 तो बनके 49 7-7-49 ठीक है बच्चों अब यह किस पे जाएगा अब यह अगें 7 के बचा जाएगा 7-1-7 रिमेंडर 1-14-7-2-14-7-7 अब स्टूडेंट्स यह जो नंबर आया है यह किसी पे नहीं जाएगा ठीक है ना अब वन किस में आता है यह तो आता है यह आता है नाई-9-81 लास्ट में जो नंबर आता है ठीक है ना तो वन किसमें आगर हमने 11 को 11 से मु 11 बंजा 11 तो 5929 के फैक्टर के हुए 5929 इक्वल टू 7 इंटू 7 इंटू 11 इंटू 11 तो कितना गया 77 का स्क्यूर आगया ठीक है अब यहां पर हम सेम वर्डिंग लिखनेंगे सो 5929 इस आप्रफेक्ट स्क्यूर ठीक है वर्डिंग आप अपनी मर्जी जैसे मर्जी लिख सकते हैं एंट सेम्टी सेवन इस दा नंबर फूल्स स्क्यूर इस 5929 ठीक है ना या मतलिक किसी भी लांगेज में आप इसको लिख सकते हैं अब पार्ट फोर करेंगे सेवन जिरो फाइव सिक्स सेवन जिरो फाइव सिक्स अब बच्चो यह किसपे चल जाएगा सिक्स है तो से यह हो जाएगा डिवाइट टू खीक सेवन एंटर बचते 10-2 5 10 फिर 5 है तो 2 आ 4 रिमेंडर 1 2 8 16 अगें तू के टेबल यहां पर इवन नंबर है तू बन जा टू 15 तू 7 जा 14 तू 6 12 तू 4 जा एट अगें यह किस पर जाएगा 2 के टेबल जाएगा 2 8 16 रिमेंडर 1 16 बने तू एट जा 16 तू तू 4 128 248 12 212 अर्व त्वेज human 對 इनको यदग करने पर 9 आता तो 3 से डिवीजिबल हो जब है ठीक है ना तो किस पार चायगा थ्री 413 यह याह समय पच्छर別 फॉर्टीоны उपन गया फेविज पार मिर्वज थ्वेज से और रुमेंडर 2, 3, 9, 027 फिर अगेंज ये 7 के टेबल में चला जाएगा ठीक है 7 बंजा 7 अब हमारे 7056 के फैक्टर के बने 1, 1, 2, 3, 4 4 टाइमस 2 है 1, 2, 3, 4 फिर 3 मल्टिप्लाई 3 और 7 मल्टिप्लाई 7 तो इनका एक प्यर बन गया 2 स्कियर स्कियर 3 स्कियर 7 आप हम इसको बाहर निकाल देंगे 2 2 2 2 3 2 7 स्कियर ठीक करेंगे 703 गैने 21 21 को हम 2 2 4 21 को 4 से मल्टिप्लाई किया 4 1 4 4 84 का स्कियर आगया ठीक है तो आप लिग सकते है नीचे है कि so 7056 is a perfect square and 84 is the number whose square is 7056 students अब हम करते हैं question 5 last part of question 2 8281 अब इसका हमने factor लिये ठीक है तो ये 1 है तो पर इसके देखते हैं किसरे किसे बनती है Two से तो हो निसकता तो 8 Plus 8 16 और स्पेश्टें आजस्टेवे सॉक्सिस्सेवन में एस एसेवन के टेवल में चला जाएगा ठीक है ना तो तो 7, 8 है, 7 बन्जा 7, रमेंडर 1 बचा, तो 12, 12 नहीं आता, 12 के नहीं दे, 7 बन्जा 7 ही लेंगे, 12 में से हमने 7 को लेस गया है, तो रमेंडर बचा 5, तो ये बन गए 58, 7 बन्जा 56, 58 में से 56 को लेस गया, तो महाने बास बन गया, 2 रमेंडर बन गया, 21, 7, 3 बन्जा 21, अब students अगें 7 के टेवल में चला जाएगा, ठीक है, देखो, परफेक्ट ये अल्रडी बता रहा है, तो उसका मतलब ये अगें 7 के टेवल में निकावे चला जाएगा, तो 7 बन्जा 7, 11 में से हमने 7 को लेस किया, तो हमारे पस क्या बचा, ये बन गया 48, और 48 के नजदी कहता है, 7 में से हमने 7 को लेस किया, तो हमारे पस क्या बचा, 7 को लेस किया, तो हमारे पस बचा, 5 बचा, ना, ने, 11 में से, 11 में से बने, 7 को लेसे 4 बचा, ये बन गया, 48 बन गया, 7, 6 को लेस करेंगे, तो कितना बचेगा, 6 बचेगा, तो 7, 9, 63, तो कभी-कभी ने इतनी confusion हो जाती है, ठीक है, अब 169, 9 प्लस 10, 10 प्लस 6, 16, तो स्टूरेंट ये 3 के टेबल से नहीं कर रहा, और 7 के टेबल में कर जाएगा, 7 बन गया, 7 के टेबल में नहीं कर रहा, तो इसका मतलब कि ये square है, अब जो 9 एक इसमें आता है, या तो 3, 3 is the 9 होता है, या 7, 7 is the 49 होता है, तो 13 को 13 से multiply करके देखा, 13 प्लस 3, 16, 0 लगाया, 3, 3 is the 9, तो ये कितना है, 13 का square है, ठीक है, तो 13 बन जा 13, अब 821 के factor क्या थी, 7 into 7 into 13 into 13, इनका एक प्लस बन गया, इसका एक प्लस बन गया, तो बन गया, 7 square into 13 का square, अब 2 को common है, इसको हमने बाहर निकाल दिया, तो 13 को हमने 7 से multiply किया, कितना है, 7, 3 is the 21, 1 to carry, 7, 1 is the 7, plus 2, 91 का square आया, ठीक है, अब हम यह आप लिखेंगे, so, 8, 2, 8, 1 is a perfect square, square and 91 is the number, 91 is the number, who, 99 is the number, who is the square of 8 to 8, 1, ठीक है बच्चों, इस तरह से अपने question 2 को solve करने है, इस वीडियो में question 2 को ही solve करेंगे, कि वीडियो बहुत लंभी हो जाती है, next वीडियो में question 3 को solve करेंगे, अगर आपको वीडियो यूसफुल लगे तो वीडियो को शेयर करें लाइक और लाइक करें और अगर आप चैनल पर न्यूट तो चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू फॉर वाचिंग नेक्स्ट वीडियो में कोश्चन तरीकों सॉल्व करेंगे